में मैं आपको silver etf के बारे में जानकारी देने वाला हूँ कि आप silver etf से कैसे रेगुलर यहाँ पे इनकम जनरेट कर सकते हो और एक स्टेबल इनकम आप यहाँ पे मार्केट से मंथली आप कैसे जनरेट कर सकते हो और किसी महीने में आपको प्रॉफिट नहीं मिला तो नेक्स्ट महीने में आपको ज़रूर प्रॉफिट मिलेगा। स्ट्रैटेजी बताऊंगा यहाँ पे, इस स्ट्रैटेजी के बेस के ऊपर आप सिल्वर से एक रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हो। और 90% लोग यहाँ पे आप शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते होंगे तो बहुत ज़्यादा लोग लॉस कर लेते हैं। यहाँ पे 90% लोग इंट्राडे से लॉस करते हैं और, अ, कम से कम 10 से 15% लोग होंगे जो होल्डिंग बेस भी लॉस करते हैं, क्योंकि उनका प्रॉपर यहाँ पे, अ, रेगुलर इनकम जनरेट करने का उनका कोई भी फार्मूला नहीं है, कोई भी स्ट्रैटेजी नहीं है। अंधाधुंध लोग ट्रेडिंग करते हैं, कभी कोई स्टॉक खरीदेंगे, कोई कई स्टॉक खरीदेंगे, कोई ऐसा स्टॉक खरीदेंगे जो पेनी स्टॉक खरीदेंगे जो पूरा साल भर नहीं चलेगा और एक आधी बार चल गया तो उस स्टॉक के अंदर आपको फंसे रहेंगे और जब वो स्टॉक चलने लगेगा तो तब आपके पास वो स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में नहीं होगा। तो प्रॉपर आपके पास स्ट्रैटेजी नहीं है, उसकी वजह से बहुत सारे लोग होल्डिंग में भी पैसा नहीं बना पाते। भले उनको प्रॉफिट ना मिले लेकिन उनका पोर्टफोलियो कभी भी देख लेना लॉस में ही रहेगा। तो आपको कौन सी स्ट्रैटेजी यूज करके चलना चाहिए silver etf के अंदर, वो भी यहाँ पे बताऊंगा। रही बात, अ, सिल्वर का जो ये etf है ये किसके ऊपर बेस है, ये सिल्वर का जो mcx मार्केट है उसके ऊपर ये यहाँ पे ट्रेडिंग होता रहता है। मान कर चलो यहाँ पे सिल्वर का रेट आज के रेट में साठ हज़ार रुपये के आसपास है, तो ये etf आपको साठ रुपये के भाव पे मिलेगा। मतलब वहाँ पे चांदी का रेट साठ हज़ार रुपये पर केजी के हिसाब से वहाँ पे मिलता है आपको, तो वही रेट आपको यहाँ पे साठ रुपये पर ग्राम के हिसाब से यहाँ पे आपको मिलने वाला है। तो यहाँ से बहुत लोग फिजिकली यहाँ पे आपको पता होना चाहिए, फिजिकली जो ऑफलाइन मार्केट होता है वहाँ पे भी सिल्वर के अंदर बाइंग करते हैं लोग, और वहाँ पर साफ वाला होता है, वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा कमीशन लेता है। आ, कमीशन आपको नहीं पता रहेगा कि वो कितना कमीशन ले रहा है, किस बेस के वो कमीशन ले रहा है, और मार्केट के वैल्यू के हिसाब से वो बहुत ज़्यादा महंगा भी बेचता है और वहाँ पे 100% सेफ भी नहीं है। तो आप ये जो ऑफलाइन मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हो वही ऑफलाइन मार्केट में भी ऑनलाइन आ चुका है। यहाँ पे आपको कोई भी एक्सपायरी का डर नहीं है, आप यहाँ पे जितने चाहिए उतने दिन आप सिल्वर को होल्ड कर सकते हो। सिल्वर के अंदर आप लॉन्ग टर्म भी इन्वेस्ट कर सकते हो, शॉर्ट टर्म भी इन्वेस्ट कर सकते हो। लॉन्ग टर्म पे यहाँ पे आपको अच्छा खासा रिटर्न नहीं मिलने वाला है, क्योंकि एक सिल्वर एक रेंज के अंदर ट्रेडिंग करता रहता है। सिल्वर का रेंज यहाँ पे अपसाइड का अस्सी हज़ार का हाईएस्ट रेजिस्टेंस और नीचे का यहाँ से पचास हज़ार का रेंज, इसी तीस हज़ार पॉइंट के बीच में कम से कम दो से छः, तीन के चार साल होने वाले इसी रेंज के अंदर ट्रेडिंग कर रहा है। तो बड़ा मूवमेंट आपको हमेशा नहीं मिलेगा। जैसे निफ्टी मान के चलो कि उसका ओवरऑल ट्रेंड अप रहता है, सालाना अठारह से लेकर बीस परसेंट रिटर्न देता है, उतना रिटर्न आपको सिल्वर नहीं देने वाला है। सिल्वर एग्रीगेट साल का रिटर्न आठ से लेकर दस परसेंट रिटर्न देता है, लेकिन आप इससे भी डबल रिटर्न आप सिल्वर से निकाल सकते हो। स्विंग ट्रेड करके यहाँ पे आपको प्रॉफिट गेन करना है, लॉन्ग टर्म पे यहाँ पे आपको अच्छा रिटर्न नहीं मिलेंगे।
रही बात आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट क्यों करना चाहिए, क्योंकि 90% लोग अभी mcx में ट्रेडिंग करते, तो mcx में ट्रेडिंग करते वो लीवरेज के साथ ट्रेडिंग करते, मार्जिन के साथ ट्रेडिंग करते। तो मार्जिन के साथ जब आप ट्रेडिंग करते हो और वहाँ पे एक कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर ट्रेडिंग होता है, फ्यूचर मार्केट के अंदर ट्रेडिंग होता है, तो कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होते रहते हैं। वहाँ पे तीन मंथ का ही आपको वैलिडिटी मिलता है, तीन मंथ तक पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो, नहीं तो लॉस में बेच के नेक्स्ट वाले कॉन्ट्रैक्ट पे आपको कैरी फॉरवर्ड करना पड़ेगा। तो उसमें क्या होता है, वो फ्यूचर में टाइम डिके की वजह से भी वहाँ पे फ्यूचर में थोड़ा बहुत प्राइस सेटलमेंट होता है, तो कम से कम हज़ार पॉइंट का आपको डिफरेंस हमेशा मिलता है। जो अभी लेटेस्ट जो कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है वो अभी समझ लीजिए, मान के चलो साठ हज़ार के आसपास चल रहा है, तो नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट अभी इकसठ हज़ार के आसपास चल रहा होगा। तो जो गैप है वो धीरे धीरे कम होते हुए आपको प्राइस सेटलमेंट किया जाता है। तो वहाँ पे आपका ज़्यादा रिस्क होता है, क्योंकि वहाँ पे आपको मार्जिन कम लगता है, तो वहाँ पे आप हेवी ट्रेडिंग करते हो। तो जब हेवी ट्रेडिंग करते हो तो हेवी लॉस भी हो सकता है, तो हेवी प्रॉफिट भी हो सकता है। कभी-कभी सिल्वर एक रेंज के अंदर ट्रेडिंग करता रहता है, कभी-कभी वो बहुत दिन तक डाउन ट्रेंड रहता है, कभी-कभी अप ट्रेंड रहता है। और आप गलत डायरेक्शन से फंस गए तो आपको काफ़ी दिन तक वेट भी करना पड़ सकता है। अभी सिल्वर देख लीजिए, लगभग लगभग अठहत्तर से लेकर पचहत्तर हज़ार के बीच में ट्रेडिंग कर रहा था। वहाँ से अभी चार महीने हो गए कंटिन्यू वो डाउन ट्रेंड चल रहा है और बावन हज़ार के आसपास पहुँच गया था। तो ऐसे में गिरावट में आप यहाँ पे मार्जिन के साथ ट्रेडिंग करते हो तो आपको एम टू एम बहुत पे करना पड़ता है। तो वैसे में आपको लॉस में पोजीशन आपको काटनी पड़ेगी, क्योंकि कितना दिन तक आप होल्ड करोगे, लगभग तीन से चार महीने हो गए वहाँ पे आपको कंटिन्यू गिरावट देखने को मिल रही है और अभी भी गिरावट है, इतना कोई यहाँ पे प्राइस सेटलमेंट नहीं हुआ है। अभी भी देखोगे तो बड़ी मुश्किल से साठ हज़ार के आसपास सिल्वर पहुंच गया है। तो ऐसे में आपको काफ़ी दिन तक वेट करने से एम टू एम मार्जिन पे करना पड़ता है, उसकी वजह से आपको पोजीशन लॉस में कटोगे तो बहुत बड़ा लॉस भी हो सकता है। उतना लॉस आपको पे करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आप सिस्टमेटिक वे से यहाँ पे प्रॉफिट गेन करिए। और यहाँ पे आपको मैं बताना चाहता हूँ मंथली बेस के ऊपर भी यहाँ पे आप प्रॉफिट गेन कर सकते हो। स्ट्रैटेजी क्या करना है ये बता रहा हूँ अभी मैं। यहाँ पे मान के चलो अभी सी एम पी रेट 58 के आसपास चल रहा है, तो 58 के आसपास फर्स्ट बाइंग कर लीजिए। और मैं यहाँ पे टोटल यहाँ पे फाइव डिवाइडेशन करने वाला हूँ, फाइव डिवाइडेशन। तो फाइव डिवाइडेशन करने से क्या फायदा है, फर्स्ट बाइंग आपने कर लिया, फर्स्ट बाइंग मान के चलो 58 के भाव पे किया, ये फर्स्ट बाइंग हो गई। टोटल आपके पास फाइव लाख का मार्जिन है आपके पास, ओके। तो फर्स्ट इनिशियली आप एक लाख का बाइंग कर लीजिए, एक लाख का बाइंग आपको 58 के भाव पे आपने सीएमपी रेट से बाय कर लिया, जो भी रेट चल रहा है वहां पे बाय करना है। नेक्स्ट बाइंग क्या करना है, आपको दो परसेंट डाउन आएगा तब करना है, ठीक है। कितना परसेंट, दो परसेंट डाउन आएगा तब। दो परसेंट डाउन आने के बाद फर्स्ट बाइंग आपने एक लाख के किया तो सेकंड बाइंग आपको एक लाख की करना है। एग्जाम्पल बता रहा हूँ, आपके पास दस लाख का प्लान है तो दो लाख के साथ कर लीजिए। यहाँ से थर्ड बाइंग कब करना है, जब ये दो परसेंट डाउन आ गया तो फिर आपको ये स्ट्रेटजी यूज करते हुए फिर आपको एक लाख की बाइंग करते जाना है। ऐसे कितनी बाइंग हो गई, ये फर्स्ट बाइंग, ये सेकंड बाइंग और थर्ड बाइंग, तीन बाइंग होगी। तीन बाइंग के बाद फिर मार्केट वहां से दो परसेंट डाउन आता है, जहाँ पे आपने लास्ट बाइंग किया था वहां से भी दो परसेंट डाउन आता है, तो आपको ये फोर्थ बाइंग कर लेना है। और फोर्थ बाइंग के बाद यहाँ पे आपको फिफ्थ बाइंग करना है, फिर यहाँ पे दो परसेंट डाउन आने के बाद यहाँ पे फिफ्थ बाइंग करना है। तो ये इस तरीके से करने से क्या फ़ायदा है, आपकी एवरेज कॉस्ट नीचे आएगी और मार्केट के अंदर आपने जरूरी नहीं कि फर्स्ट बाइंग किया तभी मार्केट ऊपर जाएगा, ऐसा कोई जरूर नहीं है। और आपके बाइंग रेट से ध्यान में रखना, आपके बाइंग रेट से तीन परसेंट से ज़्यादा आपको प्रॉफिट मिलता है तो आपको प्रॉफिट बुक करके निकल जाना है। ये स्ट्रेटजी आपको रेगुलर बेस के ऊपर यूज करना है। इससे, इस स्ट्रेटजी से फ़ायदा फर्स्ट आपको बेनिफिट बता रहा हूँ। इससे ये फ़ायदा है कि आपने फर्स्ट बाइंग भी किया और वहाँ से भी आपको तीन परसेंट प्रॉफिट मिलता है तो प्रॉफिट बुक कर लीजिए, और वहाँ से आपको दो परसेंट डाउन आता है तो एवरेज कर लीजिए। तो इससे ये फ़ायदा कि मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए आपको प्रॉफिट होना ही होना है। उससे यह है कि आपको कभी लॉस नहीं होगा। आप अपने ट्रेड मार्जिन के थ्रू ट्रेडिंग करते हो तो आपको लॉस हो सकता है क्योंकि आपको काफ़ी दिन तक वेट करना पड़ सकता है, और इस स्ट्रेटेजी के बेस के ऊपर आपको रेगुलर पैसा बनेगा। अभी कितना बनेगा क्या बनेगा वो तो आपके, आपके मार्केट के इन्वेस्टमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हो, तो इतना रिटर्न परसेंटेज में मिलेगा आपको। तो एक महीने के अंदर मैं यहाँ पे एग्रीगेट करता हूँ कि तीन परसेंट का जो प्रॉफिट निकालोगे एवरेज आपको, तो कम से कम दो बार अपॉर्चुनिटी आपको मंथली मिलेगी। हो सके किसी महीने में आपको एक बार तीन परसेंट आपको बाइंग रेट से ऊपर गया, लेकिन एग्रीगेट मैं यहाँ पे बता रहा हूँ आपको दो बार अपॉर्चुनिटी आराम से मिल सकती है। आपको सही से इन्वेस्टमेंट है तो तीन परसेंट कोई बड़ी बात नहीं है, आपके बाइंग रेट से आराम से मिल जाएगा। तो बारह तिरी छत्तीस, छत्तीस परसेंट आप सालाना सा, महीने में एक ही बार बढ़ता है, तभी भी बारह तिरी छत्तीस परसेंट आप सिल्वर से प्रॉफिट निकाल सकते हो। मतलब मान के चलो एग्रीगेट वन लाख का इन्वेस्टमेंट से ही आप स्टार्ट करते हो तो छत्तीस परसेंट का आपको प्रॉफिट निकाल सकते हो। और एक लाख के बाद ऐसे मान के चलो फर्स्ट बाइंग किया, वहां से दो परसेंट डाउन आया तो फिर आपकी दो लाख की बाइंग हो जाएगी, वहां से भी फिर आपको डाउन आता है तो फिर आपकी तीन लाख की बाइंग हो जाएगी, और बढ़िया से यहाँ से पाँच लाख तक का भी बाइंग हो जाता है, पूरी बाइंग हो जाती है। और बाइंग होने के बाद टोटल आपके बाइंग रेट से तीन परसेंट ऊपर जाता है, तो वन टाइम पे ही बहुत बड़ा प्रॉफिट आप निकाल सकते हो। बार बार आपको मौका नहीं मिलेगा, बार बार आपकी पूरी बाइंग नहीं मिलेगी। हो सके कभी कभी यहाँ पे दो बाइंग बाइंग कर, दो बाइंग होने के बाद ही मार्केट तीन परसेंट ऊपर जाए, तो वो आपके मार्केट के मूवमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। ये मेरा स्ट्रेटजी है और सिंपल स्ट्रेटजी को मैं फॉलो करता हूँ। जो होल्डिंग बेस्ड ट्रेडिंग करते हैं उनको इंडिकेटर यूज करने की जरूरत नहीं है। किसी स्ट्रेटजी को फॉलो करते हुए आप ट्रेड कर लीजिए, आपको आराम से प्रॉफिट होगा। इंडिकेटर बेस के ऊपर ट्रेडिंग करने की जरूरत नहीं। इंडिकेटर वो लोग यूज करते हैं जिनको इंट्राडे करना है, mcx मार्केट में ट्रेडिंग करना है, जिसको शेयर मार्केट का नॉलेज नहीं है, वो इंडिकेटर यूज करते। जो न्यूज बेस भी आपको ट्रेड करने की जरूरत नहीं है, आप अपने रूल को फॉलो करते हुए जाइए, अपने स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हुए जाइए और आराम से प्रॉफिट गेन करते हुए जाइए। रही बात अभी यहाँ की बात करेंगे लॉन्ग टर्म में आपको कितना टारगेट मिल सकता है, तो लॉन्ग टर्म पे आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं मिलेगा। यहाँ से एग्रीगेट मैं यहाँ से पकड़ लेता हूँ, लॉन्ग टर्म पे आपको पंद्रह से लेके बीस परसेंट तक मैक्सिमम आपको एग्रीगेट सालाना रिटर्न दे सकता है। इतना सिल्वर देता है, गोल्ड ज़्यादा मूवमेंट नहीं करता, लेकिन सिल्वर आपको सालाना पंद्रह परसेंट से लेके बीस परसेंट एग्रीगेट रिटर्न दे सकता है, वो भी आपने डीप में बाय किया होगा तो, ऐसे नहीं कि टॉप में बाय किया होगा तो। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप होल्डिंग करने की जरूरत नहीं, लॉन्ग टर्म पे होल्ड मत करिए, शॉर्ट टर्म में अच्छा खासा प्रॉफिट आप गेन कर लीजिए। और यहाँ से फर्स्ट बाइंग के बाद ही मार्केट ऊपर जाता है तो तीन परसेंट प्रॉफिट बुक करते हुए निकल जाना है, और नेक्स्ट डे में सेम स्ट्रेटजी को फॉलो करते हुए अपना ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बना के इसमें बिल्कुल रेगुलर आप प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। रही बात अभी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की बात करेंगे और रिस्क की बात करेंगे। और रिस्क की बस सबसे पहले मैं रिस्क की बात करूंगा तो यहाँ पे आपको मैं बताऊँ हंड्रेड परसेंट सेफ है, आपको कहीं पर भी रिस्क नहीं है। और जो आपको ये यूज करना है वो सिल्वर बीच के साथ जाना है। सिल्वर बीच का ये एन एस सी कोड है, इसके अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करना है। इसके अंदर अच्छा खासा वॉल्यूम होता है, वॉल्यूम की कोई इशू नहीं है।
आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म भी कर सकते हो, यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा मार्जिन भी नहीं मिलेगा। सेम आपको जो सी एम पी रेट चल रहा है तो पूरा का पूरा आपको यहाँ पे पे करना है अमाउंट, और जितने दिन आपको होल्ड करना है उतने दिन आप होल्ड कर सकते हो। स्ट्रैटेजी बिल्कुल सिंपल रहेगी, दो दो परसेंट की गिरावट पे आपको बाई करते हुए चलना है। रही बात ये जो स्ट्रैटेजी बताए, ये सिंपल स्ट्रैटेजी मैंने खुद के ऊपर भी अप्लाई कर रहा हूँ और मेरा ऑलरेडी आज के ट्रेडिंग सेशन तक अभी तक का जो इन्वेस्टमेंट है, मेरा खुद का 10 लाख का इन्वेस्टमेंट अभी सिल्वर बीच के ऊपर होल्डिंग है। तो ये स्ट्रैटेजी आप खुद भी यूज कर सकते हो। ये एवरेजिंग स्ट्रैटेजी इसको बोलते हैं हम, एवरेजिंग स्ट्रैटेजी आपको यूज करते हुए ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी यूज करना है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर जो सिल्वर बीच के ऊपर जानकारी दिया बिल्कुल समझ गए होंगे। इसके रिगार्डिंग कोई भी आपको डाउट है तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो में वो आपका टॉपिक जो मिस हुआ है वो भी यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश करूँगा। रही बात, मैंने Online कोर्सेज भी स्टार्ट किए। Online कोर्सेज बिल्कुल यहाँ पे लोवेस्ट फीस के साथ मैंने यहाँ पे Online कोर्स स्टार्ट किया कि आपको टेक्निकल एनालिसिस कैसे सीखना है, प्राइस एंट्री निकालना है, एग्जिट कैसे करना है, इंट्राडे से पैसा गेन कैसे करना है। कंप्लीट कोर्स मैंने सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेस के ऊपर ये सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ अभी। आ, काफ़ी दिन से लोगों का क्वेरी आया था कि सर आप यहाँ पे ऑनलाइन सेशन स्टार्ट कर लीजिए, तो वह मैंने स्टार्ट किया है। तो आप, तो आप मुझे 9797773219 इसके ऊपर आप व्हाट्सअप कर लीजिए और आपका कोई भी यहाँ पे रिगार्डिंग टू कोर्स कोई भी क्वेरी है तो वो मैं बिल्कुल सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।